नमस्कार आप सब का मदू की रिसोय में स्वागत है आज हम मदू की रिसोय में एक अलग तरीके का स्नैक्स मिनाने जा रहे हैं स्नैक्स में लगने माले स्मागरी है आदी कटोरी चावल का आठा ले लिया है दो प्याज पत्ली स्लाइस किये हुए एक कटोरी बारी कटिव हरी धनिया पत्ता आदा छोटा चम्मच राल मिच पाउडर एक चम्मच पाउडर आदा छोटा चम्मच चाट मसाला तो हरी मिच बारी कटिवी आदा चम्मच जीरा पाउडर आदा चम्मच राल मिच पाउडर आदा चम्मच हल्दी पाउडर आदा च तोटा चम्मच हींग, चित्की भर, मीछा सोडा, नमक स्वाद नुसार, तोनादा चम्मच हेजवेड, बनाना शुरू करेंगे, उसके लिए खाली बड़तल लेंगे, प्यास जाल देना है, अरी मिट्च, अली, अली मिर्च पौड़र, जीरा पौडर, आप मिसला, कि अच्छा सोड़ा कि मुख स्वाद नुशार कि जाल मुच पाउड़े निया पत्ता अब इन सच को मिला देना है कि यहीं डाल देंगे अपने आटा डाल देंगे चावल का कि यह लाना है कि यहीं डालेंगे में को हतेली में मसलना है और डाल देंगे को अब आधि डालेंगे आधि ने यहां पाइं डाल देंगे आधि आधि कि अब इसका हमने एक शॉप डो बनाना है यानी नरम बूनना है यह देखिए स्वाइब बनाना शू करेंगे इसका हमने सर्सू के तेल बनाना है इसके लिखेंगे चछा यह शुंझे पाख चुका है यादि गरम हो चुका है कर दोखना है अए और बनाना सू खेंगे है इसके लिख Sure वे थोड़ी से च्छोटी नहीं है विली को बीकी मेड़ सेमे नहीं जदे नहीं? प्रट दिन है हमने फोर फोर देर में प्रटते होएं दोना तरफ से जिसका प्रारे ही हो जाते तब सक पकाना है कि दोने प्राउन भी हो चुका है और अच्छे से प्राणा भी हो गया है इसको में निकाल लीना है पीस्टी स्नेक्स बनके त्यार है इसे आप हरी चट्णी या लाज चट्णी के साथ भी खाव सकते हैं और यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथी नोटिफिकेशन बेल को भी देवाना ना भूले जो भी मेरी लेटेस वीडियो है आप तक पहले पहुंच सके धन्यवाद